Hey friends, welcome back to channel. I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज के वीडियो का टॉपिक तो आप लोग समझ गए होंगे क्या होने वाला है। तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स हम डिस्कस करेंगे जो tata tiago एक्सजेड और एक्सजेड प्लस में इंफोटेनमेंट सिस्टम आता है उसके दो महत्वपूर्ण फीचर्स के बारे में, जिसमें से कि पहला फीचर हमारा है android auto, दूसरा है apple carplay. तो दोनों में ऑलमोस्ट सेम फीचर्स आते हैं। उससे अपने आप फ़ोन को कनेक्ट करके कैसे कैसे क्या क्या फीचर्स यूज कर सकते हो, उन सब चीज़ों के बारे में आपसे हम डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और अगर चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ जो कि कहीं ना कहीं आपके लिए हेल्पफुल ज़रूर होंगे। तो चलिए without any further delay let's start the video. तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने अभी कनेक्ट कर दिया है इसे, और आप अगर देख पा रहे हो मैंने अभी इग्निशन गाड़ी का ऑन किया है और ये अपना पूरा है हरमन का इंफोटेनमेंट सिस्टम। और यहाँ पे आप देखिए तो यहाँ पे आ रहा है android auto और नीचे की तरफ आ रहा है apple carplay. तो android auto apple carplay दोनों इसमें गाड़ी में अवेलेबल है अपने, तो आप इन दोनों को यूज कर सकते हैं। कैसे यूज करना है मैं आपको भी आने वाले वीडियो में पूरा डिटेल में समझाऊंगा कि आप कैसे उसको यूज कर सकते हो और उसमें क्या क्या फीचर्स बेसिकली आपको मिलेंगे वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो आ, एक बार अपने फ़ोन को कनेक्ट करता हूँ। तो मैं अभी apple carplay से कनेक्ट करता हूँ, तो आपको भी मैं apple carplay दिखाता हूँ। तो जो फीचर apple carplay में आपको मिलेगा, सिमिलर फीचर आपको android auto में मिलेगा, तो आप उसी चीज़ से आप समझ जाएंगे। तो नॉर्मली देखिए ये मेरा है फ़ोन, ये मैं अभी आईफोन सेवन यूज़ कर रहा हूँ, तो इसमें मैं नॉर्मली अपना इसको कनेक्ट करता हूँ वायर। तो अभी देखिए यहाँ पे दोनों ऑप्शन जो हैं ये अभी यहाँ पे डिसेबल दिखा रहे हैं। एक मिनट, ये देखिए अभी यहाँ पे हाईलाइटेड नहीं है, लेकिन जैसे मैंने फ़ोन को इससे कनेक्ट करूँगा तो ये apple carplay वाला ये वाला ऑप्शन है अपने आप हो जाएगा हाईलाइटेड, मतलब क्लिकेबल हो जाएगा। तो एक बार मैं कनेक्ट करता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैंने कनेक्ट कर दिया, आप ये देखिए यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर दिया है। कनेक्ट करने के बाद इमीडिएटली यहाँ पे देखिए ये पूरा इनेबल हो गया। अब इसको मैं क्लिक कर सकता हूँ। तब इसको एक बार मैं क्लिक करता हूँ, उसके बाद दिखाता हूँ इसके अंदर आपको क्या क्या ऑप्शन मिलते हैं। तो जैसे दोस्तों मैं इसको क्लिक करूँगा apple carplay को, तो देखिए एक मैप खुल गया। इसके साइड में, इस साइड आप देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिख रहे हैं क्या क्या इसमें आप कर सकते हो। एक कुछ शॉर्टकट्स आप कह सकते हो। यहाँ पे मैप का ऑप्शन है, आप अगर डायरेक्टली स्विच करना चाहते हो तो नीचे जो है ये मेरा जो यूट्यूब म्यूजिक का ऐप मैंने फ़ोन में इंस्टॉल किया है उसका आइकॉन यहाँ पे दिखा रहा है, उसके नीचे फ़ोन का आइकन दिखा रहा है। अब यहाँ पे नीचे देख रहे हैं आप, यहाँ पे कुछ डॉट्स हैं। अगर मैं इन डॉट्स पे क्लिक करूँगा तो पूरा खुल जाएगा कि इसमें क्या क्या फीचर आता है। अब मेरा फ़ोन कनेक्ट हो गया है, तो आप देख रहे हैं कि फ़ोन के सारे ऐप्स यहाँ पे ऑलमोस्ट जो इंपॉर्टेंट ऐप्स है वो दिखा रहे हैं। यहाँ पे देखिए फ़ोन कॉल दिखा रहा है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो I can like dial directly from this, ऐसे करके मैं यहाँ से जिसको चाहूँ, आप देखिए रिसेंट में जाऊँगा तो रिसेंट में जो भी जिसको मैंने डायल किया वो दिख जाएगा। कॉन्टैक्ट में जाऊँगा तो कॉन्टैक्ट दिख जाएगा। यहाँ पे कीपैड में जाऊँगा तो यहाँ से मैं अपना कीपैड से किसी को कॉल कर सकता हूँ या अपना वॉइस मेल यहाँ से एक्सेस कर सकता हूँ। मतलब मैं अपने फ़ोन का पूरा एक्सेस यहाँ से कर सकता हूँ।
दूसरा Friends, अगर मैं बैक जाके फीचर आपको दिखाऊं तो मैसेजेज हैं, तो यहाँ पे आप क्लिक करके जो भी आपके मैसेजेज हैं वो यहाँ पे आप एक्सेस कर सकते हो। अगर आपका कोई भी मैसेज आता है तो उसका नोटिफिकेशन भी यहाँ पे आएगा, आप उसको यहाँ से रीड आउट कर सकते हो नोटिफिकेशन पे क्लिक करके भी। तो व्हाट्सएप पे या फिर आपके फ़ोन के मैसेज में, इनबॉक्स में जो भी मैसेज आएगा उसका एक्सेस आप यहाँ से कर सकते हो। ये आपका हो गया फ़ोन, फ़ोन का मैंने आपको बता दिया, मैसेज को भी मैंने आपको बता दिया। एक आपका म्यूजिक क्या प्ले कर रहा है वो यहाँ पे दिखता रहता है, जो आपके लाइक इनबिल्ड म्यूजिक सिस्टम होता है, आपका म्यूजिक प्लेयर होता है फ़ोन में, वो उसके लिए ऐप है। सेटिंग का ऑप्शन आपको दिख रहा है, ये आपकी प्रॉपर फ़ोन की सेटिंग जो होती है यहाँ से आप कर सकते हो। जो आप आईफोन की सेटिंग वाला टैब है यहाँ पे दिख रहा है, तो यहाँ जा कर के मैं आईफोन के अंदर अपनी सेटिंग भी चेंज कर सकता हूँ। ये आप देख रहे हो गूगल मैप, तो यहाँ पे जाके मैं अपना मैप वगैरह एक्सेस कर सकता हूँ गूगल का। व्हाट्सएप मैसेज यहाँ से एक्सेस कर सकता हूँ एंड यूट्यूब म्यूजिक में यहाँ से एक्सेस कर सकता हूँ। तो Friends ये देखिए आपका apple carplay का मेन अभी आपको पेज दिख रहा था। अभी अगर मैं इसको स्क्रॉल करता हूँ ऐसे, तो यहाँ पे देखिए हमें कुछ अलग फीचर्स मिल गए। यहाँ पे आपको गो का एक साइन दिख रहा होगा, यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ से क्लिक करके मैं नेविगेशन में जहाँ पे भी जाना हो उसकी डिटेल डाल सकता हूँ। यहाँ मैं क्लिक करके वॉइस कमांड दे सकता हूँ। बाकी यहाँ से अपने म्यूजिक को मैं प्ले या पॉज कर सकता हूँ और यहाँ पे अपना नेविगेशन का शॉर्टकट भी दिखता रहता है। तब वापस आ जाते हैं इस वाले स्क्रीन पे। इसके बाद फिर मैं आपको इस पर एक बार क्लिक करके दिखाता हूँ नेविगेशन वाले पे कि हम कैसे एक्सेस कर सकते हैं। अभी Friends मैं गया नेविगेशन पे। अब नेविगेशन पे जा कर के आप देख रहे हैं कि यहाँ से ऊपर सर्च का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा था। अगर यहाँ पे मैं क्लिक करूँ तो ये देखिए ये हमारा आ गया। जो चीज़ें हैं, कहीं अगर शॉर्टकट आपको कहीं जाना है, मतलब आपको रेस्टोरेंट जाना है, पेट्रोल पंप जाना है या फिर ग्रॉसरी स्टोर जाना है, कॉफ़ी शॉप जाना है, तो आप यहाँ सेलेक्ट करके डायरेक्टली वहाँ पे जा सकते हैं। जैसे अगर पेट्रोल पंप पे मैं क्लिक करता हूँ तो अभी देखिए यहाँ पे नियरेस्ट जो भी पेट्रोल पंप्स हैं उनका डेटा यहाँ पे आ जाएगा। सर्चिंग, देखिए यहाँ पे सारे पेट्रोल पंप का डेटा आ गया। तो इतने सारे पेट्रोल पंप यहाँ पे हैं नियर बाई। अगर मैं इसमें किसी को भी सेलेक्ट करता हूँ तो जैसे मैं सेलेक्ट करूँगा उसका पूरा मैप आ गया और यहाँ से स्टार्ट पे क्लिक करूँगा तो नेविगेशन Start हो गया।
Head southeast.
तो इस तरीके से आप मतलब कर सकते हो और आराम से जहाँ पे भी आपको नेविगेट करना है नेविगेट करके वहाँ पे जा सकते हो। अब ये सारी चीज़ें होंगी इसके नेविगेशन के रिगार्डिंग। अगर यही चीज़ आप यहाँ फ़ोन से करना चाहते हो दोस्तों तो यहाँ फ़ोन से भी आप कर सकते हो। तो आप यहाँ पे जा कर के अगर आप यहाँ से कोई मैप अपना ऑन करके यहाँ से कोई डेस्टिनेशन डालोगे तब भी आप जो भी फ़ोन में डालोगे यहाँ पे डिस्प्ले होना शुरू हो जाएगा। तो हो गया दोस्तों इसके मैप का फीचर, जो कि काफ़ी ज़्यादा मुझे सही लगता है और इसके मैप में कोई लैग वगैरह नहीं होता है। आप फ़ोन को ना यूज करके डायरेक्टली फ़ोन को कनेक्ट कीजिए और इस डिस्प्ले का आप यूज़ कीजिए तो काफ़ी बेहतर काम करता है। मैंने इसे काफ़ी यूज़ किया है, मुझे अभी तक कोई प्रॉब्लम इस पर नहीं आई है।
तो Friends I hope आपको मैप का समझ में आ गया होगा कि मैप आपको इसमें कैसे यूज करना है। इसके अलावा मैंने आपको बता ही दिया कि आप अगर होम पेज पे आ जाएँ तो आप यहाँ से अपने फ़ोन कॉल्स वगैरह भी कर सकते हो और मैसेज भी एक्सेस कर सकते हो, सब मैंने आपको बता दिया। म्यूजिक की बात करें तो Friends ये म्यूजिक का आइकन है, यहाँ पे क्लिक करके आप जो भी म्यूजिक यहाँ से आप सुनना चाहें, देखिए यहाँ पे जो मेरा वाई टी म्यूजिक का ऐप डाउनलोड किया है तो यहाँ पे दिखा रहा है वो। तो super mix, new releases, easy morning, मतलब डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज यहाँ पे आपको शो हो रही हैं। तो आप यहाँ पे जो चाहें वो सेलेक्ट करके आप म्यूजिक प्ले कर सकते हैं। आप फ़ोन से चाहें तो फ़ोन से भी आप इसको एक्सेस करके सेलेक्ट करके प्ले कर सकते हैं, यहाँ से चाहें तो यहाँ से भी आप सेलेक्ट करके प्ले कर सकते हैं। क्लास प्लेट में जा कर के आप देख सकते हैं आपको क्या सुनना है। लाइब्रेरी में आप जा सकते हैं, करेक्ट। यहाँ डाउनलोड्स में आप जा सकते हैं कि आपने डाउनलोड किया है, आप उसको यहाँ से एक्सेस करके सुन सकते हैं। तो मेन फीचर Friends इसमें यही था। इसमें फ़ोन, मैसेज, मतलब क्या क्या एक्सेस कर सकते हो, जस्ट समराइज़ कर सकता कर देता हूँ एक बार आपको मैं। तो फ़ोन आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हो, पूरा आपका फ़ोन, मैसेज एक्सेस कर सकते हो और आपका व्हाट्सएप एक्सेस कर सकते हो और कोई म्यूजिक ऐप इंस्टॉल्ड है उसको एक्सेस कर सकते हो और गूगल मैप एक्सेस कर सकते हो। यूट्यूब यहाँ से नहीं चलता है, वीडियो यहाँ से प्ले नहीं कर सकते हो, तो एक फ़ोन की सेटिंग भी आप यहाँ से कर सकते हो। तो Friends ये सारे फीचर हैं जिसमें अवेलेबल हैं। और दूसरा मेन चीज़ क्या है कि इसको कनेक्ट करने के लिए आपको इस तरीके की केबल का यूज करना पड़ेगा, आप केबल से ही कनेक्ट कर पाओगे। तो आपका जो यहाँ पे यू एस बी नीचे पोर्ट है, यहाँ से आपकी केबल कनेक्ट होती है। तो ऐसे कोई वायरलेस में कनेक्टिविटी का ऑप्शन नहीं है। तो आप अगर Apple you know CarPlay, Android Auto, आप दोनों में से कोई भी यूज करते हो तो आपको इसको केबल से ही कनेक्ट करना पड़ेगा। तो Friends I hope आपको android auto और apple carplay कैसे यूज करना है, उसमें क्या क्या फीचर्स आते हैं, इसकी क्लैरिटी आपको मिल गई होगी। अगर अब भी आपको कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, उसका आंसर देने की डेफिनेटली मैं पूरी कोशिश करूंगा। तो I hope video आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, और अगर चैनल पे आप पहली बार आए हैं या फिर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपके लिए मैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहता हूं। तो चलिए जल्दी मिलते हैं किसी नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।